ओम शांती साथ नौ दो हजार तेईस की साकार मुरली मीठे बच्चे विचार सागर मंथन कर श्रीकृष्ण और परमात्मा शिव के महान अंतर को इस्पष्ट करो प्रश्ण ब्रह्मा बाबा अपने आप से क्या बाते करते हैं उन्हें वंडर क्या लगता है उत्तर ब्रह्मा बाबा अपने आप से बाते करते हैं पता नहीं क्या होता जश्य बाबा घड़ी घड़ी बूल जाता है ऐसे तो नहीं बाब जब प्रवेश करते हैं तब याद रहती हैं बाबा चले जाते हैं तो याद बूल जाती है परन्तु मैं तो उनका बच्चा हूँ याद भूल क्यों जाती है क्या मेरी याद से ही बाबा आते हैं ऐसे ऐसे बाबा अपने आप से बाते करते वंडर खाते रहते हैं गीत तु प्यार का सागर है ओम शांती धारणा के लिए मुख्य सार पहला मास्टर नौलेजफुल और त्रिकाल दर्शी बन श्री कृष्ण और परमात्मा शिव के महान अंतर को इसपश्ट कर घोर अंधियारे से निकालने की सेवा करनी है दूसरा बाबा जो ऐसे निबंध देते हैं उस पर विचार सागर मंथन करना है ख्याल करना है कैसे किसको समझाए वरदान बुद्धी के चमतकार द्वारा आकार में साकार का अनुभाव करने वाले दिलाराम के दिलरुबा भव कई बच्चे आये भल पीछे हैं लेकिन आकार रूप द्वारा भी अनुभाव साकार रूप करते हैं ऐसे अनुभाव से बोलते हैं कि हमने साकार में पालना ली है और अब भी ले रहें तो आकार रूप में साकार का अनुभाव करना या बुद्धी की लगन का इसने का प्रत्यक्ष स्वरूप है यह भी बुद्धी के चमतकार का सबूत है ऐसे बच्चे ही दिलाराम बाप के समीब दिलाराम के दिल रुबा हैं जिनके दिल में सदा यही गीत बचता है वाह मेरा बाबा वाह स्लोगन त्यागी आत्मा के हर कर्म वा कदम में सफलता समाई हुई है अच्छा, ओम शान्ती आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं सुख सागर में गहरे उतर जाओं हुँ पल के ना पल भर बंद मेरे हुँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा सुख स्वच्छा मेरे इन लहरे उतर जाओं सुख स्वच्छा सुख पल के अचर जाओं भर बंद मेरे ना तर जाओं